पहले थोड़ा केजरीवाल जी के केस का डिस्कशन कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में केजरीवाल जी का केस लगा हुआ है, इसके अतिरिक्त Delhi हाई कोर्ट में मनीष सिसोदिया का केस लगा हुआ है और दोनों एक ही अपराध में आरोपी हैं, मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री हैं। मैं बहुत बार इस बात का एक्सप्लेनेशन कर चुका हूं कि अति महत्वाकांक्षा गलत काम करने के लिए मजबूर करती है और गलत तरीके से अगर आगे बढ़े तो जेल के अतिरिक्त कुछ नहीं हो सकता। हालांकि ऑनरेबल कोर्ट में ये पिटीशन है, लेकिन विपक्ष इसको मुद्दा बना रहा है। दो दो मुख्यमंत्री अंदर हैं, विपक्ष का मुद्दा है कि आप सबको खत्म करना चाहते हैं, विपक्ष का मुद्दा है कि आप ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, आपके पास कुछ बताने को नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ जो रूलिंग पार्टी है वो रूलिंग पार्टी ये सिद्ध करने की कोशिश कर रही है भ्रष्टाचार पर कोई समझौता नहीं, मोदी है तो मुमकिन है, मोदी है तो मुमकिन है। मतलब भ्रष्टाचार अगर करोगे तो आप कितने ही बड़े भ्रष्टाचारी क्यों ना हो, आपको सजा काटनी पड़ेगी, आपको केस झेलना पड़ेगा। सिद्ध कर लीजिए आप नहीं हैं। ये, ये स्टेज वाइज, हालांकि अपोजिशन का सवाल रहता है कि भाई स्टेज वाइज क्यों, ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स, ये वो। देखिए एक बात तो ठीक है, जहां से शुरुआत हो वहां से अच्छी, जिनके प्रति शुरुआत हो उनके प्रति अच्छी, जिनको पकड़ रहे हो अच्छा है, कम से कम किसी लेयर में, एक साथ तो पूरे देश पर कार्रवाई नहीं होती, लेकिन किसी लेयर में जो कार्रवाई हो रही है वो ठीक है, मैं उसका समर्थक हूं। ऑनरेबल कोर्ट के प्रति ध्यान रखना चाहिए कि कोर्ट एकदम न्यूट्रल है, कोर्ट की अपनी भावनाएं हो सकती हैं, अपना स्टेटमेंट हो सकता है, लेकिन कोर्ट जिस समय जजमेंट देगा उस समय दिए गए आर्गुमेंट और रीजनिंग के आधार पर देगा, यानी कि जजमेंट का एक रेशियो होगा। मनीष सिसोदिया के मामले में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने बेल के मामले में हफ्ते भर सुनवाई करी और सीबीआई को और ईडी को हड़काया धमकाया भी कि कैसे ये केस चलेगा जब तुम्हारी रिकवरी नहीं हुई, ये नहीं वो नहीं। तो ईडी ने थोड़ा और उसमें आर्गुमेंट किया और डॉक्यूमेंट सबमिट किए, जिससे कोर्ट को कन्विंस होने में समय जरूर लगा, लेकिन कोर्ट कन्विंस हो गया कि तीन सौ अस्सी, तीन सौ अड़तीस करोड़ की मनी ट्रेल पकड़ी गई। कई तरह के घोटाले हैं, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट में जो गिरफ्तारी हुई, मतलब जो गिरफ्तारी हुई थी के-, अरविंद केजरीवाल की भी बतौर मुख्यमंत्री, क्योंकि वो एक्सपेरिमेंट शायद करना चाहते होंगे कि बीइंग मुख्यमंत्री ये एक्सपेरिमेंट सफल होता है कि नहीं होता है, क्योंकि हेमंत सोरेन ने इस्तीफा दे दिया था। जयललिता के मामले में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में जीतने के बाद केस आया था जिसमें कहा था कि वो शपथ नहीं ले सकती। राज्यपाल ने उनको शपथ दिलवाने से मना कर दिया था। राज्यपाल के इस डिसीजन के खिलाफ ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में आई थी जयललिता और उनके एडवोकेट जनरल ने सुप्रीम कोर्ट में ये कहा था कि अगर जनता चुनना चाहती है, this is the mandate of the people of India, Bharat के लोगों ने उनको चुना है, तमिलनाडु के लोगों ने उनको चुना है, और अगर जनता उनको चुनकर मुख्यमंत्री देखना चाहती है तो इसलिए वो मुख्यमंत्री बनना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने उस समय जवाब देते हुए साफ तौर पर कहा था कि ऐसा नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू होना चाहिए, जनता ने चुना, जनता जनता ने चुना, बात स्वीकार है, लेकिन कानून से सपोर्ट होना चाहिए। खाली जनता के चुनने से या खाली मैंडेट से नहीं चलता, मैंडेट के अलावा कॉन्स्टिट्यूशन भी है और ये देश कॉन्स्टिट्यूशन से चलता है, मैंडेट से सरकार चुनी जाती है। जयललिता को इस्तीफा देना पड़ा था। जयललिता को मतलब चुनाव मुख्यमंत्री नहीं, पन्नीरसेल्वम मुख्यमंत्री बने थे। ये एक इलस्ट्रेशन है। सिटिंग मुख्यमंत्री जयललिता थी, आरोप लगे थे, उसके बाद इस्तीफा देना पड़ा था। तो जनरली मुख्यमंत्री इस्तीफा दे देते हैं कि भाई चलो थोड़ी देर के लिए। आपको याद होगा नीतीश कुमार ने इस्तीफा दिया था तो जीतन राम मांझी तैयार हो गए थे, उनको मुख्यमंत्री बना दिया था। उसके बाद वो तैयार हो गए, सीट छोड़ने को तैयार नहीं हुए। सीट छोड़ने को तैयार मतलब अगर भाई कोई व्यक्ति बैठ गया तो कोई पार्टी का एक ही व्यक्ति क्यों बैठेगा, दूसरों को भी अवसर मिलना चाहिए, आप उप मुख्यमंत्री हो सकते थे, ऐसा कुछ। लेकिन यहां पर जो आज सुप्रीम कोर्ट में अभिषेक मनु सिंघवी साहब खड़े हुए, उन्होंने कहा कि साहब हमको सुन लीजिए और हमको ये ये विशेष केस है, ये कोई केस ऐसा नहीं है जिसमें मतलब वैसे हो, और हम मुख्यमंत्री के तौर पर नहीं कहना चाहते, हम इसलिए नहीं कह रहे कि ये मुख्यमंत्री का केस है, सिटिंग मुख्यमंत्री जेल में है इसलिए ये केस है, हम ऐसा नहीं कह रहे। अभिषेक मनु सिंघवी साहब ने कहा कि हमारे पास दो डॉक्यूमेंट हैं, वो दो डॉक्यूमेंट में एक तो चार्जशीट, 16 चार्जशीटें सप्लीमेंट्री दाखिल की गई हैं, 15 स्टेटमेंट हैं, 15 स्टेटमेंट में शरत रेड्डी के ही 10 स्टेटमेंट हैं, बाकी लोगों के स्टेटमेंट हैं, जिन स्टेटमेंटों के आधार पर इनको गिरफ्तार किया जा रहा है। चार्जशीट में कहीं नाम नहीं आया था, बाद में सप्लीमेंट्री चार्जशीट में आया। दूसरा यह है कि कहीं एफआईआर में नाम नहीं है, ईसीआईआर में नाम नहीं है, तो फिर जब कहीं नाम है नहीं तो मुख्यमंत्री को गिरफ्तार एक उद्देश्य के लिए किया गया और वो है चुनाव को रोकना, चुनाव में पब्लिसिटी न कर सके, इसलिए मुख्यमंत्री को डिटेन किया गया है। जबरदस्ती मुख्यमंत्री को बिना सवाल किए, उनके पास कोई, ये लोग जब पकड़ने गए तो इनके पास कोई डेटा नहीं था, इनके पास कोई क्वेश्चन नहीं था, ये सीधे गए और उठाकर चले आए। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ठीक है, हम मान लेते हैं, इस पर नोटिस इशू कर देते हैं। नोटिस इशू करने की जब बात आई तो अभिषेक मनु सिंघवी साहब कहने लगे कि आप हमें सुन लीजिए, नोटिस की बात छोड़ दीजिए, अर्जेंटली सुन लीजिए, जल्दी तारीख लगा लीजिए और जल्दी तारीख एज अर्ली एज पॉसिबल कर दीजिए। सुप्रीम कोर्ट ने 29 तारीख की तारीख लगाई, 29 अप्रैल की। बोले साहब जल्दी सुन लीजिए, जल्दी है। तो उन्होंने कहा भाई नेक्स्ट अवेलेबल जो डेट है वो यही है हमारे पास।
अभिषेक मनु सिंघवी साहब कहने लगे शुक्रवार को, इस आने वाले शुक्रवार को सुन लो। उन्होंने कहा नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, नोटिस जाएगा, नोटिस का टाइम होना चाहिए, उसके बाद अपोजिट पार्टी को बुलाएंगे क्योंकि आपकी अपील आई। गए किस लिए हैं? अरेस्ट के खिलाफ गए, केस के खिलाफ नहीं गए, अरेस्ट के खिलाफ गए। क्यों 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 केस के खिलाफ अगर बेल मांगने जाएंगे, देखिए बेल मांगने अगर जाएंगे तो मनीष सिसोदिया का इलस्ट्रेशन है, मनीष सिसोदिया तो केवल पॉलिसी बनाने वाले हैं, असली खेल खेलने के खिलाड़ी तो अरविंद केजरीवाल जी हैं। इसलिए बेल में अगर ये जाएंगे तो हंड्रेड वन परसेंट रिजेक्ट होने की संभावना है। लेकिन ये मुख्यमंत्री के मामले में गए कि मुख्यमंत्री जो जो सिटिंग मुख्यमंत्री है, सिटिंग मुख्यमंत्री को कैसे गिरफ्तार किया जा सकता है, और सिटिंग मुख्यमंत्री की गिरफ्तारी ठीक नहीं है, कानूनन ठीक नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ चुनाव प्रचार को रोकने के लिए किया जा रहा। ये केवल और केवल उनका कहना था कि ये केवल और केवल इसलिए किया जा रहा है ताकि लोकसभा का चुनाव में अरविंद केजरीवाल अपनी पार्टी का सपोर्ट ना कर सकें। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगली तारीख पर आइए, अभिषेक मनु सिंघवी कहने लगे साहब हमें सुन लीजिए, तो उन्होंने कहा अपना आर्गुमेंट बचा कर रखिए अगली तारीख के लिए। So you must have to save your argument, you have to spare your argument, और शब्द जो इस्तेमाल किया, you can reserve your argument for the next time. अगली बार के लिए अपना आर्गुमेंट बचा कर रखिए, जिस दिन ये तारीख लगेगी अपोजिशन इसमें आएगा, अपोजिशन मतलब ईडी आएगी और सीबीआई आएगी, जो जो उसमें पार्टी होंगे, सरकार आ, मतलब ये ये एजेंसियां आएंगी। जब ये एजेंसियां आएंगी तब अपनी बात कहिएगा। आज अभी इस स्टेटस पर हम आपको ऐसे सुनने वाले नहीं हैं। इश्यू नोटिस का मतलब समझ लीजिए, जिस समय ऑनरेबल कोर्ट में केस जाता है और कोर्ट को लगता है इस पे डिटेल्ड आर्गुमेंट होना चाहिए, एक सिंगल पार्टी के को नहीं सुनना चाहिए, हमको अपोजिशन को भी सुनना चाहिए, और जो पिटीशन आई है उसमें सब्सटेंस है। जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि जो पिटीशन आई है उसमें अगर ऑनरेबल कोर्ट को लगता है कि कोई सब्सटेंस है, इस सब्सटेंस को मुझे सुनना चाहिए, तो फिर ऑडी अल्ट्रम पार्टम एक डॉक्ट्रिन है जिसके तहत ये कहा जाता है कि जो पिटीशन लाया है उसको सुनने के अलावा अपोजिशन को निश्चित रूप से, या जिसके विरुद्ध आया है उसके उसको निश्चित रूप से सुनने के बाद ही डिसीजन होना चाहिए। अपरिहार्य सर्कमस्टांसेस में वो स्टे उस्टे का ऑर्डर कर सकते हैं, लेकिन अपरिहार्य सर्कमस्टांस अगर नहीं है तो ऐसी परिस्थिति में सामने वाले को भी अपनी बात कहने का अवसर मिलना चाहिए। इसलिए संभव यह है कि नोटिस दिया गया हो। वैसे अगर खारिज करना होता तो कर देता, ऑर्डर करना होता तो कर देता। जनरली मामले को पूरा सुनेंगे इसके लिए, और सब्सटेंस पाया जाता है पिटीशन में कि उसमें जान है, सुनना चाहिए, ये आर्गुमेंट होना चाहिए। तो अब ये संभव है कि इस केस में अगली तारीख को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में जब सुनवाई हो तो ये मामला चला जाए संवैधानिक बेंच में, और संवैधानिक बेंच के सामने ये मामला जाए क्या सिटिंग मुख्यमंत्री की गिरफ्तारी हो सकती है, और सिटिंग मुख्यमंत्री की गिरफ्तारी अगर हो जाती है तो आगे क्या परिणाम होंगे।
क्या उसको सिटिंग रहने का अधिकार है या उसको पद से हटाया जा सकता है, नई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बनाई जा सकती है, नया मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है, इस मुख्यमंत्री का क्या होगा, अगर जेल में रहते हैं तो अंदर से कैसे डील करेंगे, अगर जेल में रहते हैं तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर कहाँ बैठेगी, अगर जेल में रहते हैं तो अधिकारियों के साथ बैठक कैसे होगी, अगर जेल में रहते हैं तो मंत्रिपरिषद के साथ बैठक कैसे होगी, अगर जेल में रहते हैं तो कार्रवाई एलजी के पास रिपोर्टिंग कैसे होगी। ये कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रश्न सामने आएंगे, इसलिए आर्गुमेंट बचा कर रखो। अगली तारीख पर कुछ और खतरनाक होने वाला है। ये मान लीजिए कि अगली तारीख पर जब सुनवाई होगी तो सिटिंग मुख्यमंत्री का चूंकि मामला गया है, इसलिए ये कॉन्स्टिट्यूशनल मामला बनेगा, और अगर उस समय रिलीज न किया गया, किया भी जाता है तो भी कॉन्स्टिट्यूशनली ये सिद्ध करना पड़ेगा क्या सिटिंग मुख्यमंत्री की गिरफ्तारी होने के कितने दिन बाद उसकी पोस्ट अपने आप वैकेंट हो जाती है। जैसे पुराने जजमेंटों में दो साल की सजा किसी को हो जाए तो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है कि ऐसी परिस्थिति में वो सीट वैकेंट ऑटोमेटिकली हो जाएगी, उसको किसी को कुछ कहना नहीं। अब जैसे राहुल गांधी की सीट ऑटोमेटिकली वैकेंट हो गई थी जब तक हाई कोर्ट ने रिलीफ नहीं दिया, तो क्या किसी सिटिंग मुख्यमंत्री की बेल डिसमिस हो जाए सुप्रीम कोर्ट तक, बेल डिसमिसल का मतलब ये होता है कि उसकी सीट वैकेंट हो जाएगी या नहीं। इसलिए अगली तारीख पर बहुत गंभीर और बड़ी घमासान बहस होने वाली है। इसलिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नोटिस जारी करते हैं, उनको बुला लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट इस मामले को हल्के में नहीं ले रहा है, सुप्रीम कोर्ट इस मामले को गहराई के साथ ले रहा है। इसलिए जो आशंकाएं हैं वो अरविंद केजरीवाल ने सिटिंग मुख्यमंत्री को चैलेंज करके खुद खोल दिया। वैसे तो केंद्र की सरकार हेजिटेट कर रही होगी, एलजी हेजिटेट कर रहे होंगे और ये सोच रहे होंगे, संकोच कर रहे होंगे कि अगर कुछ कह दिया तो भैया चुनाव है, कुछ कह दिया तो ये लोग कहेंगे कि जेल के अंदर वोट की मार और ये सरकार डिसमिस कर दी तो ये लोकतंत्र, बहुत सारी सवाल अब ये लोग करते अगर ये, इसलिए ये लोग हेजिटेट कर रहे होंगे, शंका कर रहे होंगे कि इन पर एक्शन लेंगे ना लें। लेकिन जैसा मैंने एक बार पहले भी कहा था कि अरविंद केजरीवाल जिस दिन ईडी के नोटिस के खिलाफ, ईडी के सम्मन के खिलाफ हाई कोर्ट जाएंगे और इनके पास हाई कोर्ट का ऑप्शन है, अगर हाई कोर्ट जाएंगे उसी दिन गिरफ्तारी हो जाएगी। तो गिरफ्तारी उसी दिन हो गई जिस दिन हाई कोर्ट ये गए और हाई कोर्ट ने डिसमिस कर दिया।
अब सवाल ये होता है कि मैंने, मैं अब कहता हूं कि मैं पहले भी कह रहा था कि मुख्यमंत्री की सीट को लेकर सिटिंग मुख्यमंत्री के मामले को चैलेंज करने जाएंगे तो फिर सुप्रीम कोर्ट में सिटिंग चीफ मिनिस्टर को हटाया जा सकता है, नहीं हटाया जा सकता, कितने दिन में वैकेट होगी, कैसे वैकेट होगी, मंत्रिपरिषद कैसा होगा, मंत्रिपरिषद की बैठक कैसे होगी, एलजी से भेंट कैसे होगी, रिपोर्टिंग कैसे होगी, ये लोकतंत्र के बेसिक पिलर्स पर चर्चा होना स्वाभाविक है। इसलिए अगर ये कहते हैं कि सिटिंग चीफ मिनिस्टर बिठा लिया तो फिर सिटिंग चीफ मिनिस्टर इस्तीफा नहीं दे रहा है, तो अब नई कॉन्स्टिट्यूशनल एनामली क्रिएट हो गई है, जिसका परिणाम अब निकलने वाला है कि उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी भी चेक होगी। ये मानकर चलिए कि ये मामला अब और गंभीर हो चुका।